दोस्तों UIDAI की तरफ से सभी बच्चों के आधार कार्ड में अब बायोमेट्रिक डिटेल्स को अपडेट करना मैंडेटरी कर दिया गया है। और अगर आपके बच्चे की उम्र भी पाँच साल या फिर पंद्रह साल हो गई है और अगर अभी तक आपने उनका बायोमेट्रिक अपडेट नहीं करवाया तो अब बच्चों का पुराना वाला आधार कार्ड कहीं भी वैलिड नहीं रहेगा, जिसका यूज आप किसी भी काम के लिए नहीं कर सकते, चाहे वो स्कूल या कॉलेज में एडमिशन लेना हो, ट्रैवल करना हो या बैंक अकाउंट ओपन करना हो, सब जगह आपको आधार ऑथेंटिकेशन की जरूरत पड़ती है, जिसके लिए बायोमेट्रिक अपडेट होना जरूरी है। और अगर आप भी जानना चाहते हैं कि बायोमेट्रिक डिटेल्स को अपडेट करने का पूरा प्रोसेस क्या है, इसके लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए, कितनी फी पे करनी है और कितने दिनों में अपडेट हो जाता है, तो इसके लिए वीडियो को पहले एंड तक पूरा देखें। और अगर फिर भी कोई क्वेरी या क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, ताकि ऐसी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए जल्दी से पूरे प्रोसेस को स्टेप बाय स्टेप समझते हैं।
तो सबसे पहले आपको UIDAI की इस ऑफिशियल वेबसाइट पे आना है, जिसका यूआरएल लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, जहां से क्लिक करके डायरेक्टली इसको ओपन कर लेंगे और आप सेम प्रोसेस अपने मोबाइल से भी कर सकते हैं।
और नीचे ये जो पॉपअप मैसेज आप देख रहे हैं ये उन लोगों के लिए, अगर आपका या आपकी फैमिली में किसी का भी आधार कार्ड पिछले 10 साल में अपडेट नहीं हुआ तो अब आपको उसमें अपने डॉक्यूमेंट जैसे कि आईडी और एड्रेस प्रूफ को अपडेट करना मैंडेटरी है, वरना बच्चों के साथ साथ आप भी अपना आधार कार्ड कहीं भी यूज नहीं कर सकते। तो ये एक तरह से केवाईसी के लिए है, ताकि आपका डाटा हर जगह सिक्योर और अपडेट रहे। और अगर आप घर बैठे ऑनलाइन डॉक्यूमेंट को अपडेट करना चाहते हैं तो इसके लिए ऊपर आई बटन पे क्लिक करके इस वीडियो को पूरा देखें। इसके बाद स्क्रीन को नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ गेट आधार के नीचे बुक एंड अपॉइंटमेंट पे क्लिक करेंगे। अब नेक्स्ट पेज में आप ऑनलाइन अपॉइंटमेंट किस किस काम के लिए ले सकते हैं उनकी लिस्ट नीचे देख सकते हैं। और ऑनलाइन अपॉइंटमेंट बुक करने के लिए आपको यहाँ दो ऑप्शन मिलेंगे। फर्स्ट ऑप्शन में UIDAI के परमानेंट ऑफिशियल सेवा केंद्र हैं और पूरे इंडिया में जहां जहां इनके सेंटर अवेलेबल है उनके एड्रेस की लिस्ट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ आपके पास जो भी सेंटर अवेलेबल है उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन आपके एड्रेस के पास अगर कोई UIDAI का ऑफिशियल सेवा केंद्र नहीं है तो आप सेकंड ऑप्शन के थ्रू भी अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं, जिसमें UIDAI के ऑथोराइज पार्टनर्स के एड्रेस होते हैं जो अपनी सर्विसेज पोस्ट ऑफिस और बैंक से प्रोवाइड करते हैं। और सेकंड ऑप्शन के थ्रू अपॉइंटमेंट बुक करने के लिए आप ऊपर आई बटन पे क्लिक करके इस वीडियो को फॉलो करें, जहां आपको पूरा प्रोसेस बताया गया है। तो इस वीडियो में हम सिर्फ फर्स्ट ऑप्शन से अपॉइंटमेंट बुक करेंगे। तो अपना सेंटर सेलेक्ट करने के बाद प्रोसेस टू बुक अपॉइंटमेंट पे क्लिक करेंगे। अब नेक्स्ट पेज में आधार अपडेट को ही सिलेक्ट रहने देंगे। फिर नीचे अपना मोबाइल नंबर डाल के कैप्चा कोड एंटर करेंगे जैसा सामने बॉक्स में लिखा हुआ है, और फिर जनरेट ओटीपी पे क्लिक कर देंगे और जो ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पे आएगा उसको यहाँ एंटर करके वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक कर देंगे। अब ओटीपी वेरीफाई होने के बाद नेक्स्ट पेज में आपको सबसे पहले अपॉइंटमेंट डिटेल्स को एंटर करना है, जहां रेसिडेंट टाइप और अपॉइंटमेंट टाइप के ऑप्शन को चेंज नहीं करना। फिर नीचे बच्चे का आधार नंबर, पूरा नाम और डेट ऑफ बर्थ लिखनी है जैसा पुराने आधार कार्ड में लिखी हुई है वही सेम डिटेल्स यहाँ पे होनी चाहिए, जिसमें कुछ भी चेंज नहीं करना। अब एप्लीकेशन वेरिफिकेशन टाइप के ऑप्शन को अच्छे से समझना। अगर आप सिर्फ बच्चे के बायोमेट्रिक डिटेल्स को अपडेट करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको कोई भी डॉक्यूमेंट देने की जरूरत नहीं होती, सिर्फ आपको पुराना आधार कार्ड ही लेकर जाना होता है। लेकिन अगर आप किसी और डिटेल्स को भी अपडेट करना चाहते हैं जैसे name, address, date of birth या माता पिता का नाम, तो आपको हर किसी के लिए एक सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट देना होता है। तो अगर आपको बच्चे के नाम में भी कोई चेंज करना है तो उसके लिए आपके पास कोई ना कोई एक सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट होना चाहिए, तो हम यह डॉक्यूमेंट को ही सेलेक्ट करेंगे। लेकिन अगर किसी बच्चे के पास आईडी, एड्रेस या डेट ऑफ बर्थ प्रूफ नहीं है तो वो एचओएफ यानी कि हेड ऑफ फैमिली को सेलेक्ट करेंगे, जिसमें आपको प्रूफ ऑफ रिलेशनशिप का एक डॉक्यूमेंट देना होता है, जिसके बिहाफ पे ही बच्चे की डिटेल्स को वेरीफाई किया जाता है। इसके बाद नीचे अपनी स्टेट, सिटी और अपने पास के आधार सेंटर को सेलेक्ट करके नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। अब नेक्स्ट पेज में आपको बच्चे के आधार में जो भी पर्सनल डिटेल्स को अपडेट करना है उसको यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे और पीछे वाले स्टेप में जैसे हमने बच्चे का आधार नंबर और डेट ऑफ बर्थ एंटर करी थी उसके हिसाब से यहाँ biometric details अपडेट करने का ऑप्शन ऑटोमेटिकली सिलेक्ट हो जाता है और एज के अकॉर्डिंग अपडेट करने की जो भी फी या चार्जेस होंगे वो भी आपको सामने देखने को मिल जाएंगे। जिसको चेक करने के लिए आपको UIDAI की इस पेज पे आना होगा, जहां राइट हैंड साइड में आप चार्जेस फॉर आधार सर्विस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ एज के अकॉर्डिंग biometric अपडेट करने के लिए अलग अलग चार्जेस को देख सकते हैं। तो अगर बच्चे की एज पांच साल है और biometric अपडेट अगर सात साल की एज तक करवाता है तो वो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा, लेकिन जैसे ही सात साल से एक दिन भी ज्यादा होगा तो उसको सौ रुपए का चार्ज देना होगा। जैसे मेरे केस में बच्चे की उम्र आठ साल है तो मुझे भी हंड्रेड रुपीज की फी पे करनी होगी। ऐसे ही अगर बच्चे का पंद्रह से सत्रह साल तक की उम्र में biometric अपडेट कर लिया जाता है तो वो बिल्कुल फ्री रहेगा और सत्रह साल के बाद हंड्रेड रुपीज का चार्ज देना होगा। और अगर आपको बच्चे के biometric details के साथ उनके नाम में भी कोई चेंज या अपडेट करना है तो नीचे यहाँ बॉक्स में नया वाला नाम एंटर करेंगे और सामने कोई भी प्रूफ ऑफ identity को सेलेक्ट कर लेंगे जो भी आपके पास अवेलेबल है। ऐसे ही आपको अगर बच्चे के जेंडर में कोई चेंज या अपडेट करना है तो यहाँ जेंडर पे टिक करके नीचे मेल फीमेल किसी को भी सेलेक्ट कर सकते हैं, जिसके लिए कोई डॉक्यूमेंट देने की जरूरत नहीं होती। तो इस तरह से आपको जो भी डिटेल्स को अपडेट करना है पहले ऊपर वाले बॉक्स पे टिक करेंगे और नीचे उस डिटेल्स को एंटर करेंगे। और आपको कभी भी gender, mobile number, email ID या biometric details को अपडेट करना है तो उसके लिए आपको कोई भी डॉक्यूमेंट देने की जरूरत नहीं होती। तो आज हम सिर्फ biometric details को अपडेट कर रहे हैं तो बाकी के बॉक्स को हम सेलेक्ट नहीं करेंगे और नीचे नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। अब नेक्स्ट पेज में आपको अपॉइंटमेंट की डेट और टाइम को सेलेक्ट करना है। तो लेफ्ट हैंड साइड में कैलेंडर में से अपने अकॉर्डिंग कोई भी एक डेट सेलेक्ट करनी है जो भी अवेलेबल हो। इसके बाद सामने आपको टाइम सेलेक्ट करना है। यहाँ जो भी व्हाइट बॉक्स में टाइम दिख रहा है इस टाइम को आप सेलेक्ट कर सकते हैं और जो पिंक बॉक्स इसमें ये टाइम ऑलरेडी फुल है जिसको आप सेलेक्ट नहीं कर सकते। फिर सामने आपको अपॉइंटमेंट कंफर्मेशन में अपनी डेट, टाइम और आधार सेंटर का एड्रेस चेक कर लेना है। अगर सब कुछ सही है तो फिर नेक्स्ट पे क्लिक करके आगे बढ़ेंगे। अब लास्ट में अपनी अपॉइंटमेंट के लिए जो भी डिटेल्स भरी है उसको चेक कर लेंगे और उसके बाद सबमिट पे क्लिक कर देंगे। फिर इस पॉपअप मैसेज को ओके कर देंगे, जिसके बाद फिर से एक पेमेंट के लिए पॉपअप मैसेज आएगा और इसको भी ओके कर देंगे। अब बायोमेट्रिक की हंड्रेड रुपी फी को पे करने के लिए यहाँ आप ऑनलाइन पे क्लिक करेंगे और फिर पे यू पे क्लिक करेंगे और यहाँ credit, debit card, net banking, UPI जिससे भी आप पे करना चाहते हैं उसको सेलेक्ट करके मेक पेमेंट पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ अपनी यूपीआई आईडी एंटर करके वेरीफाई करेंगे और वेरीफाई होने के बाद नीचे प्रोसीड पे क्लिक कर देंगे, जिसके बाद आप अपनी यूपीआई ऐप को ओपन करके पेमेंट कंप्लीट कर लेंगे।
आप ये फॉर्म देख सकते हैं जिसमें आपकी पूरी डिटेल्स हैं, जिसका प्रिंट आउट आपको आधार सेंटर पे लेके जाना है और साथ में अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स भी।
और अगर आपने जो भी करेक्शन किया है उसके स्टेटस को ट्रैक करना चाहते हैं तो आपको इस पेज पे आना है, जिसका लिंक भी नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उस पर क्लिक करके डायरेक्टली इसको ओपन कर लेंगे। फिर इसके बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ check enrolment and update status पे क्लिक करेंगे और यहाँ अपनी एनरोलमेंट आईडी, एसआरएन या फिर यूआरएल नंबर जो आपको आधार एक्नॉलेजमेंट स्लिप में मिल जाएगा, जो आपको ट्रैक करने के लिए आधार सेंटर से दिया जाता है। फिर नीचे कैप्चा कोड एंटर करके सबमिट पे क्लिक कर देंगे, जिसके बाद आप अपनी एप्लीकेशन के स्टेटस को चेक कर सकते हैं। और अगर आपको जानना है कि एनरोलमेंट आईडी को कैसे आधार एक्नॉलेजमेंट स्लिप में पता करते हैं तो इसके लिए ऊपर आई बटन पे वीडियो के लिंक पे क्लिक करके फॉलो करें। और इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें। इसके अलावा आपको वहां पे कोई और फॉर्म फिल नहीं करना पड़ेगा। और अगर अभी भी कोई क्वेरी या क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं और प्रायोरिटी रिप्लाई के लिए चैनल की मेंबरशिप को ज्वाइन करें।
वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें, जिससे सही इन्फॉर्मेशन सही व्यक्ति तक पहुंच सके। आज की इस वीडियो में इतना ही। देखते रहिए infosuch, जानकारी ऐसी।